नमस्कार दोस्तों, आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और अभी के टाइम में सबसे बड़ी समस्या बनी हुई है केवाईसी को लेके, और आज के वीडियो के अंदर 80 टू 90% अपडेट केवाईसी को लेके है और ऑफिशियल pi network ने किया है। pi network ने एक नई टेक्नोलॉजी निकाली है जिसका नाम एआई टेक्नोलॉजी है। इसके थ्रू अब केवाईसी को डन किया जा रहा है और इस वाली वीडियो के अंदर आपको पता लगेगा किस तरीके से आप इस चीज़ के अंदर अप्लाई कर सकते हो और आप सभी को जो भी प्रॉब्लम्स फेस करने को मिल रही है, ए टू जेड जो भी प्रॉब्लम्स है, सारी की सारी प्रॉब्लम्स आज आपकी इस वाली वीडियो को देखने के बाद सॉल्व हो जाएगी। और एज अ मैनेंट लॉन्चिंग को लेके भी अपडेट आ चुका है और इसके प्राइसिंग को लेके अपडेट आ चुका है जो कि रिलेट करता है इसके हैक्टन को, जो कि 9 जनवरी को लॉन्च हुआ था। और pi network पूरे वर्ल्ड के अंदर बड़ी-बड़ी मैगजीन्स इसको कवर कर रही है और बिटकॉइन से भी ये आगे निकल चुका है। और उसके साथ वेब थ्री की बात करें, एन एफ टीज़ की बात करें, ब्लॉकचेन्स की बात करें, मेटावर्स की बात करें, इन सभी चीज़ों के अंदर ये बहुत आगे निकल चुका है। तो सारे अपडेट्स आज के इस वाली वीडियो के अंदर आप सभी को देखने को मिलेंगे और बहुत सी चीज़ ऐसी है जो मैं अभी हाईलाइट्स के अंदर कवर नहीं कर पाया, तो वो आपको वीडियो के बीच में या एंडिंग में देखने को मिलेगा। सो गाइस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड चलते हैं फर्स्ट अपडेट की तरफ। गाइज यहाँ पे जो फर्स्ट अपडेट आ चुका है ये मैगजीन से लेके बात किया जा रहा है, जो कि द फोरम करके मैगजीन है। Wow this is too cool, Pi network articles become popular on various media sites, it's going to the hottest than Bitcoin and Ethereum when everyone is hyping it up, but Nicolas wants to create a thriving and long-lasting ecological network. Keep the Pi themselves live. तो यहाँ पे बताया जा रहा है pi network को बहुत सारी अलग-अलग कंट्रीज़ की जो मैगजीन्स हैं वो इसको कवर कर रही है। जैसे कि आप इसमें फॉरम मैगजीन के अंदर देख सकते हो, मोस्ट रीड के अंदर फर्स्ट नंबर पे यहाँ पे आ चुका है the secret to building a 35 million plus strong crypto community in age of AI। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखते हो कि अभी के टाइम में नंबर वन पे इसको ट्रेंड किया जा रहा है और ये अब नई नई टेक्नोलॉजीज को लेके काम कर रहा है। ठीक है, एंड गाइस चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे अपडेट आ चुका है वेब थ्री को लेके और यहाँ बताया जा रहा है maybe you don't know the background before Pi network was born, let's go back to history again and join the Pi network revolution. तो यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से pi का एज अ प्रीवियस बताया जा रहा है, पास्ट बताया जा रहा है, किस तरीके से pi ने ब्लॉकचेन को लेके, एप्लीकेशंस को लेके और हैक्टन को लेके किस तरीके से वर्क किया है। ठीक है, बेसिकली बात की जाए creation of Pi network. Okay, and यहाँ पे एक क्वेश्चनिंग की जा रही है, एक आदमी ने क्वेश्चन किया है, sir I did apply KYC in June 2022 but still pending. ठीक है, तो बेसिकली इन्होंने बोला है जो मुझे इश्यूज हुए हैं वो करीबन बहुत टाइम पहले से हो रहे हैं और मैं आपका ओल्ड पाइनियर हूँ और 2007 से मैंने ज्वाइन किया है। फिर इसी चीज़ को pi network ने एज अ रिप्लाई करते हुए बोला है कि हमने बहुत सारी चीज़ें अपडेट कर दी हैं जो कि आप आर्टिकल में जाके देख सकते हो, और नाइकोलस ने भी इस चीज़ के बारे में बोला है। और इन्होंने एक चीज़ लास्ट में बोली है, Pi network was launch publicly on 14 March. तो pi network जो है पब्लिकली आ चुका था 14 मार्च को 2019 के अंदर, ना कि 2007 के अंदर। तो ये चीज़ थी, ये भी समझ में आनी चाहिए। ओके, और यहाँ पे एक चीज़ बताई जा रही है, when it is KYC invitation for me and when is KYC for under 18 years of age. तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जो लोग 18 साल से कम हैं तो उनके लिए केवाईसी का क्या प्रोसीजर रहेगा। तो एज अ pi network ने इसका रिप्लाई करते हुए बोला है, minors need to be authorised and verified by their parents. तो जो माइनर्स होंगे, जो छोटे होंगे, जो 17 या 16 या उससे कम एज के होंगे, तो उनको अपने पेरेंट्स के थ्रू ऑथराइज्ड वेरीफाई करना पड़ेगा, जो कि एक तरीके से लिंक हो जाएगा। और इसमें बताया जा रहा है for this category PICT has a plan but it is not yet been made public. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि pi network इसके चक्कर में प्लान्स बना रही है, बट अभी के टाइम में इस चीज़ को लेके प्रॉपर पब्लिकली नहीं बताया गया, ठीक है। और जो नेक्स्ट क्रिप्टो करेंसी का अपडेट है केवाईसी से रिलेटेड बताया जा रहा है, Nicolas mention in the Pi app home page updated a few years ago, few hours ago, it used to be only about the banking sector. तो यहाँ पे कुछ घंटे पहले अभी रिसेंटली की बात की है, नाइकोलस ने अपडेट किया है pi की एप्लीकेशन के अंदर, जहाँ पे बताया जा रहा है बैंकिंग सेक्टर्स के बारे में, जो कि डिफरेंट जो कंपनीज हैं वो क्रिप्टो करेंसी सेक्टर के अंदर और एक्सचेंजेस के सेक्टर के अंदर, ब्रोकर्स की बात की जाए, वॉलेट्स प्रोवाइडर्स की बात की जाए, चाहे वो इंडियन एक्सचेंजेस हो, फॉरेन एक्सचेंजेस हो या ग्लोबल एक्सचेंजेस हो, ठीक है, इन सभी की बात कर रहा है जो ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, आर इंक्रीजिंग रिक्वायर्ड केवाईसी। तो इन सभी चीज़ों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है केवाईसी रिक्वायर्ड, ठीक है। तो इस चक्कर में यहाँ पे बात की जा रही है। और यहाँ पे उन्होंने क्या चीज़ें बढ़ाई हैं, तो यहाँ बोला गया है web three expand and reward for digital users continue to advance the importance of KYC will only increase. तो यहाँ पे वेब थ्री जो है, जो एप्लीकेशंस है बेसिकली वेब थ्री जो हाई टेक्नोलॉजी एप्लीकेशंस है उसको बढ़ाया जा रहा है और यहाँ पे रिवॉर्ड्स देखने को मिल रहा है, और वही जो है इंपॉर्टेंस रोल प्ले करता है केवाईसी का, और केवाईसी को भी इंक्रीज़ किया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे लिखा भी है केवाईसी विल ओनली इंक्रीज, ठीक है, यहाँ पे केवाईसी को बढ़ाया जा रहा है। ओके एंड गाइस जो नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है, thanks to The team for Pi Media annual Twitter space roundup. तो ट्विटर स्पेस स्पेस राउंडअप के अंदर 2023 के अंदर एक इंपॉर्टेंट मिरेकल देखने को मिला है। यहाँ पे आप देख सकते हो एट सेवन एट आस के आसपास यहाँ पे देखने को मिला है और यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने एज अ इस चीज़ को स्पेस यूज़र्स को ज्वाइन किया है और ये एक बहुत अच्छा न्यू रिकॉर्ड बना है ट्विटर के ऊपर। ओके एंड गाइस अब हम यहाँ पे बात करते हैं pi network ने क्या चीज़ें इंप्रूव करी है केवाईसी को लेके आज के दिन। Big Pi news update, Nicolas is one of two founders of Pi network. जैसा कि आपको पता है दो फाउंडर्स हैं एज अ pi network के, उन्होंने फीचर्स निकाले हैं human authentication in the age of AI. तो यहाँ पे एआई आर्टिफिशियल के बारे में बात की जा रही है, इसमें कि ऑटोमेशन के बारे में बात की जा रही है। इस चीज़ को मैं अभी आपको और डिटेल में समझाता हूँ किस तरीके से अब केवाईसी और फास्ट होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे अब ह्यूमन बीइंग काम नहीं करेंगे, मशीन काम करने वाली है और वो ऑटोमेटिकली सभी की केवाईसी को वेरीफाई करेगी और वो भी बहुत ही कम समय के अंदर। ओके, और जो नेक्स्ट चीज़ है बताया जा रहा है next bill bull run, do you think it is possible for Pi network to overtake Bitcoin in market cap. तो यहाँ पे बताया जा रहा है क्या आने वाले समय के अंदर pi network बिटकॉइन को बीट कर पाएगा। ठीक है, अभी के टाइम में हम बात करें जैसे ही 2023 स्टार्ट हुआ है बिटकॉइन का प्राइस इक्कीस हज़ार डॉलर से ऊपर जा चुका है, मतलब 17 से 18 लाख रुपए, जो कि दिसंबर के अंदर 14 से 13 लाख के आसपास था और इसने सिर्फ एक महीने के अंदर 5 लाख का इंक्रीमेंट किया है और इथीरियम ने भी इंक्रीमेंट किया है और इस साल के अंदर बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है। तो गाइस ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है अभी अलग-अलग कंट्रीज़ के अंदर जो वॉर्स हो रहे हैं और अभी जो बजट आने वाला है, इन सभी चीज़ों को लेके बात की जाएगी और जितनी लीगैलिटी देखी जाएगी टीडीएस के बारे में, टैक्सेस के बारे में, उसी के बिहाफ पे क्रिप्टो करेंसी बहुत अच्छी बूम करेगी और बहुत अच्छा प्राइस देगी। तो फ्यूचर के अंदर pi network का भी जो एज अ फ्यूचर है बहुत ब्राइट होने वाला है। और अभी हम चले नेक्स्ट अपडेट की तरफ, तो यहाँ पे बताया जा रहा है Pi city will be have soon, please be patient. Pi city अब आने वाला है, इस चीज़ के लिए बी पेशेंट बताया जा रहा है। एंड गाइस अब हम चलते हैं लाइसेंस की बात करते हैं। लाइसेंस वेरीफाइड हो चुका है, तो यहाँ पे बोला जा रहा है Pi core team respond to you mall and ask to modify the application contest. According to the response, the mall is not allowed to manipulate the price. If it is not modified, it will miss the award of Pi Hackathon and cannot enter the Pi iOS license system. तो एंड गाइज यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ बोली जा रही है प्राइस को लेके। बोला जा रहा है पाई हैकथॉन के अंदर प्राइस का कोई भी मॉडिफिकेशन और प्राइस को लेके कोई भी मैनिपुलेशन नहीं होगा और उस चीज़ को लेके ही यहाँ पे लाइसेंस को रखा गया है। और यहाँ पे एक और चीज़ बताई जा रही है, इसमें मैनेंट को भी कवर किया जा रहा है और कुछ टर्म्स एंड पॉलिसीज़ की बात की जा रही है और उसके साथ इसके जो मर्चेंडाइज हैं और प्राइस हैं उसके बारे में बात की जा रही है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है Basically you must remove all instructions in which a speculative price for Pi is stated from the PR, the brainstorm proposal and your application. This is against the enclosed managed rules and Pi network terms of services. यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो एज अ प्रॉपरली रिलेट नहीं कर पा रही pi network को इनके जो डॉक्यूमेंटेशन है, ठीक है, जो कि एनक्लोज मैनेट की बात कर रहे हैं, उसकी जो टर्म्स एंड सर्विसेज है। और बताया जा रहा है yes officially we intend to open source access to Pi OS, their official brainstorming proposal and pull have deleted the price statement. तो यहाँ पे जो ब्रेनस्टॉर्म के अंदर है, जो प्राइस को लेके बात की जा रही थी, जो बढ़ रहा था प्राइस, जो भी घट रहा है, उस चीज़ को लेके यहाँ पे सब चीज़ें डिलीट कर दी गई है प्राइस स्टेटमेंट को लेके। Thank you for your official reminder, please review it again, thank you. तो इस चीज़ को लेके रिव्यू किया जा रहा है और देखा जा रहा है कि फ्यूचर में इस चीज़ को कैसे इंप्रूव किया जाएगा। तो इस चीज़ को लेके क्रिप्टो किंग ने बोला है you must also remove all mention of price within your application. तो यहाँ पे इन्होंने बोला है कि जितने भी आपने हैकथन के अंदर जो भी एप्लीकेशंस या बाकी सब चीज़ों की जो प्राइस लिख रखी है उसको रिमूव करो and you must allow pioneers and merchants to decide the price of their Pi. तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी GOOD NEWS बोली है कि जो प्राइस pi network अपने हिसाब से रख रहा था उसको हटाने की बात की जा रही है और जो पाइनियर्स हैं, मतलब आप सभी लोग डिसाइड करोगे कि pi के जो मर्चेंट्स हैं, जो प्रोडक्ट्स होंगे, जो भी एप्लीकेशंस होगी, उसका प्राइस वो आप पे डिपेंड करता है, आप उसको कितना रखना चाहते हो। ये साफ-साफ यहाँ पे लास्ट वाली लाइन में लिखा हुआ है, ठीक है। एंड गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि pi के प्राइस की बात कर रहे हैं। तो यहाँ बोला जा रहा है the market can agree on the price of three lakh fourteen thousand, okay, but the mall participating in Pi Hackathon cannot control the price and cannot manipulate the market as a developer mall, which is recorded in the terms of services the Pi mainnet. यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बात की जा रही है। इन्होंने पहले एग्री किया कि हम जो प्राइस होगा 3,14,000 के आसपास होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पार्टिसिपेशन जिन्होंने किया है पाई हैकथन के अंदर, जो 2500 से 3000 के आसपास लोग हैं, तो यहाँ पे लिखा है ये प्राइस को कंट्रोल नहीं कर सकते और ना ये प्राइस को मैनिपुलेट कर सकते हैं, ना बढ़ा सकते हैं, ना घटा सकते हैं और ना इसके बारे में अपनी कुछ प्रॉपर बातें बता सकते हैं, ठीक है। ये जो सारी चीज़ें हैं रिकॉर्ड हो चुकी थी पहले ही टर्म्स एंड सर्विसेज के अंदर, ठीक है। और इसी चीज़ के चक्कर में पाई मैनेट भी रुका हुआ है और पाई मैनेट को भी यहाँ पे काउंट किया गया है, ओके। और जो नेक्स्ट चीज़ बोली जा रही है इसमें प्रोडक्ट मैनेजर क्या बोल रहे हैं, The Zoom workshop meeting for Pi Hackathon has just ended. The recorded, uh, the recording will be available on the Hackathon website shortly. यहाँ पे अभी कल परसों के अंदर वर्कशॉप की मीटिंग हुई थी जो कि जूम पे हुई थी, उसको मतलब बेसिकली फिनिश हो चुकी है, उसकी प्रॉपर रिकॉर्डिंग जो है हैक्टन की वेबसाइट पे डाल दी गई है छोटी करके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। और यहाँ पे लिखा है please ensure to watch the video if you miss the session, there are very important insight from Nicolas and Kelvin products manager in it will help you. तो यहाँ पे प्रोडक्ट मैनेजर ने, कैल्विन ने बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात की है जो आपको किस तरीके से बेनिफिट करने वाले हैं प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो उसके बारे में यहाँ पे क्लियर किया गया है। और यहाँ पे एक बहुत अच्छी बात है, पाइनियर्स हैप्पी फ्राइडे मॉर्निंग। यहाँ पे आप देखते हो बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर इस चीज़ के प्रमोशंस हो रहे हैं, इनके टी शर्ट्स के, इसके मर्चेंडाइज के और बहुत सारे बार्टर सिस्टम्स के। ओके, और यहाँ पे प्रॉपर मैं आपको दिखाऊँ the Pi hackathon workshop start at seven A M, तो सात बजे के आसपास स्टार्ट हुआ था, जिसमें हर एक चीज़ के बारे में बात की गई है गाइज। इस वाली वीडियो को आप चाहे तो हैक्टन वेबसाइट पे भी देख सकते हो डिटेल में, बाकी सब चीज़ें आपको इस वाली वीडियो के अंदर डिटेल में मिलने ही वाली है। बिल्डिंग ऑन pi, तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों की बात की जा रही है कि इसके अंदर प्रॉब्लम्स क्या हो रही है, उसको फेस कैसे कर रहे हैं, सॉल्व कैसे कर रहे हैं, अलग-अलग फीचर्स को कैसे लाने वाले हैं, जो प्रोडक्ट्स होगी उनकी वैल्यूज़ को कैसे रखने वाले हैं, इनके फीचर्स को कैसे रखने वाले हैं, सर्विसेज को कैसे रखने वाले हैं, इन सभी चीज़ों की बात की जा रही है। ओके एंड गाइज अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ, जो इसके केवाईसीज को लेके और डिटेल में बात करते हैं, जिसमें कि आपको क्या एआई सिस्टम देखने को मिलेगा, जिसमें कि ऑटोमेशन के थ्रू इन सभी चीज़ों को रखा गया है। तो यहाँ पे अभी के टाइम में आप देख सकते हो नाइकोलस के भी प्रोडक्ट्स को लेके बहुत सारी चीज़ें, आई I mean mean, जो एलॉन मस्क है इनको भी एज अ बहुत ज़्यादा क्रिएट किया जा रहा है, एज अ स्पॉन्सर की बात की जाए या रिलेट की बात की जाए वो किया जा रहा है, बट ये प्रॉपर एज अ रियल नहीं है, ये जस्ट ऐसे ही पोस्ट कर रहे हैं कम्युनिटी के अंदर, बट ये रियल नहीं है। अब हम चलते हैं कि केवाईसी को लेके क्या चीज़ें अभी इम्पैक्ट करती हैं। तो अभी जो है pi network तीन चीज़ों पे फोकस कर रहा है, वेब 3.0 पे, ब्लॉकचेन पे एंड क्रिप्टो करेंसी पे, ठीक है। इन सभी चीज़ों की बातें हम बेसिकली रोज़ करते रहते हैं। एंड गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट पे। यहाँ पे बताया जा रहा है सेंट्रल इरोनी फॉर केवाईसी, बात की जा रही है केवाईसी के बारे में, जहाँ पे बताया जा रहा है कि इन्होंने age of AI Pi network build a decentralise something decentralized scalable KYC solution that combines machine automation with crowdsourced uh, human verification for an efficient and responsible solution. तो यहाँ पे गाइज एआई सिस्टम पे ये वर्क होने वाला है, जिसमें कि सारा चीज़ ऑटोमेशन पे काम करेगा। जो ह्यूमन बीइंग काम कर रहे थे पहले वो तो करेंगे ही करेंगे, बट एआई सिस्टम को भी लगाया जा रहा है और इससे बहुत तेज़ी से सभी की केवाईसीज़ को कंप्लीट किया जाएगा। तो गाइज़ ये एक बहुत बेस्ट वे है जिससे कि सभी की केवाईसीज़ कंप्लीट होंगी, क्योंकि अभी भी ऐसे लोग हैं जो सालों सालों की अभी केवाईसीज़ डाल चुके हैं बट उनकी केवाईसीज़ में प्रॉब्लम आ रही है, किसी के एज अ वॉलेट में प्रॉब्लम आ रही है, किसी के सेवन स्टेप्स के अंदर प्रॉब्लम आ रही है, किसी को अलग अलग चीज़ों की प्रॉब्लम्स आ रही है केवाईसी से रिलेटेड। बट यहाँ पे मोस्टली सभी चीज़ों को एज अ क्लियर करने की बात की जा रही है। और यहाँ पे केवाईसी को एक और चीज़ लिखा है, यहाँ पे बताया जा रहा है are you KYC verified, you can get Pi as a rewards verifying your KYC account. यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो लोग केवाईसी वेरीफाइड हैं उनको ऑटोमेटिकली रिवॉर्ड मिलने वाले हैं जो कि आपके अकाउंट में आ जाएंगे, आपको कुछ भी नहीं करना, ठीक है। और यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा जहाँ पे स्टार्ट वैलिडेटिंग करके लिखा होगा और आप अर्न कर सकते हो पेंडिंग वैलिडेटिंग, सक्सेसफुल और टोटल और एक्यूरेसी परसेंटेज भी यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। ओके एंड गाइस अब चलते हैं थोड़ा और नीचे। यहाँ पे केवाईसी को लेके बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताया जा रहा है जो कि सॉल्यूशन की बात की जा रही है, सॉल्विंग फॉर स्केलेबल केवाईसी। क्या क्या चीज़ें ये कर रहे हैं basically. To solve the KYC dilemma, we believed human central design a scalable technology will be allowed to future of Web3 to transparent and fairly compensate users while maintaining both personal anonymity and legal compliance. तो यहाँ पे बात की जा रही है लीगैलिटी की बात की जा रही है, सेफ्टी की बात की जा रही है और सिक्योरिटी की बात की जा रही है। उसके साथ ये जो वेब थ्री है वो एक ऐसी टेक्नोलॉजी क्रिएट कर रहा है जो कि एआई टेक्नोलॉजी है, जो कि ऑटोमेशन पे काम करेगी। उस चीज़ को लेके ये बात कर रहे हैं और बोला जा रहा है Pi network was founded on a systematic of scientific facts and human truth. As Stanford University PH you might expect as much much as. तो यहाँ पे जो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है यूएसए के अंदर, वहाँ पे इस प्रोजेक्ट को लेके काम किया जा रहा था जो कि नवंबर अक्टूबर के अंदर पिछले साल 2022 के अंदर मोस्टली सारा कुछ कंप्लीट हो चुका है। इसी वजह से अब हैकथॉन को लॉन्च कर दिया गया है और हैकथॉन भी अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। We say scientific truth because we believe there is truth is everything we do in an effort to get closer and the test, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली उन्हीं सब चीज़ों की बात की जा रही है, और साइंटिफिक ट्रूथ है और सारी चीज़ें फेथ पे हो रही है और यहाँ पे हर टाइप की टेस्टिंग चल रही है जिसमें कि एफर्ट्स लग रहे हैं टेस्ट को लेके, डिज़ाइन को लेके, हाइपोथेसिस को लेके, एंड यहाँ पे स्ट्रैटेजीज की बात की जा रही है, मैनेजमेंट की बात की जा रही है, हर एक चीज़ को लेके यहाँ पे बात की जा रही है, ठीक है। जैसा कि आप सभी के स्क्रीन के सामने यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो गाइज आप सभी ने यहाँ पे देखा किस तरीके से यहाँ पे केवाईसी वेरिफिकेशन के लिए बहुत सारी चीज़ों को इम्प्रूव किया गया है। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था और आपको टेंशन नहीं लेनी कि आप सभी की केवाईसी कंप्लीट नहीं है, वो धीरे धीरे सभी केवाईसी कंप्लीट कर रहे हैं। बात करें प्राइजेस की तो प्राइजेस जो हैं वो सभी डिपेंड करते हैं सप्लाई एंड डिमांड पे, जैसा कि pi network ने बोला है। और अभी के टाइम में जो pi network प्राइवेसी पे लीगैलिटी पे और बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ों पे काम कर रहा है। और जैसा कि आप सभी ने देखा, बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ की बात की जाए वो इसके मैगजीन्स के अंदर इस चीज़ को कवर कर रहे हैं और बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर आप देख सकते हैं फुटेज के अंदर भी बहुत सारी कंट्रीज़ इसके प्रमोशंस कर रही है और बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर pi network के बार्टर सिस्टम को भी स्टार्ट किया जा चुका है। सो दोस्तों आज के वीडियो के अंदर यही था। आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो गाइस प्लीज़ एक लाइक कर देना एंड गाइस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।